एक बार एक शहर में दो दोस्त रहते थे वो दोनों दोस्त एक दिन समुद्र किनारे शंक इखटा करने के लिए गए ताकि उन्हें शंकों को बेच कर वो अपने लिए कुछ पुझी जमा कर पाए दोनों दोस्त तो शंक इखटा करी रहे थे तो अब वो लग गया बड़े शंग की तलाश में उसने खूब ढूंडा खूब मेनत की लेकिन फिर भी उसे बड़ा शंग हासिल नहीं हुआ और उस बड़े शंग के चक्कर में उसे जितने भी छोड़े शंग मिलते उन सारे शंगों को उठा करके फेक देता क्योंकि उसके दिमाग में वो बड़ा शंग था कि मुझे किसी भी हालात में वो बड़ा शंग चाहिए ताकि मैं थोड़े ज़्यादा पेसे कमा पाऊ तो बड़े शंग की तलाश में दोपर से शाम हो गई शाम से रात हो गई तो ना थो उसे बड़ा शंग मिला और बलकी जो छोड़े-शंग उसे मिले थे उन शंगों को भी उसने फेक दिये तो उसके हाथ में कुछ नहीं आये और जो पехळा वाला दोस्त था उसके पास एक बड़ा शंग था और कुछ छोड़े शंग थे तो रात हो गई और वो दोनों दोस्त घर जाने लगे तो घर जाते वक्त पहला वाला जो दोस्त था उसने अपने शंक बेज दिये तो उसके पास एक जो बड़ा शंक था उसके उसे मिले एक श़ां रुपे और जो चोड़ी-चोड़ी शंक उसके पास में थे उसके उसे मिले तीन हजार रुपे और ये जानकर हो दूसरे वाले दोस्तों को बहुत दूख हुआ कि काश मून छोड़े छोड़े शंकों को फेकता नहीं तो अभी मेरे पास इससे भी जादा कमाई होती है उसकी दोस्तों नों से बताया कि जो छोड़े छोड़े शंकों ने फेक दिये थे न उनी को मैंने अपने पास कलेट कर लिया और उनी के वैसे मुझे मिले तीन हजार रुपे और ये जानकर हो दूसरा वाला दोस्त और भी जादा निराश हो जाता है इस कहानी को बताने का मेरा वक्सित बिल्कुल साफ है कि हम बड़ी बड़ी चीजों के चक्कर में कई सारी छोड़ी छोड़ी चीजे या फिर ये कही कि कई सारी छोड़ी छोड़े मों के हास से गवा देते हैं हम अमारी day to day life में भी कई सारी छोड़ी छोड़ी चीज़ों को इग्नोर करते हैं लेकिन ये बाद आपको जान देनी चाहिए कि ये छोड़ी छोड़ी चीज़े आगे जाकर बहुत विशाल दो धरन कर लेती है हर छोड़ी चीज़ पर ध्यान लगाओ उसे इग्नोर मत करो आगे जाकर आपको इसकी आहिमेद पदा चलेगी मैं ये भी नहीं किराओ कि आप छोटा सोचो और छोटा ही करो मेरा कहना का मतलब भी है कि आप सोचो बड़ा लेकिन उसके लिए हर वो छोटा काम करो जिससे की आपका लक्ष आपको हासिल ही दोनों दोस्तों का लक्ष एक ही था वो था पेशा लेकिन पहले वाले दोस्तों ने बड़े पर फोकस किया और छोटे पर भी फोकस किया और दूसरे वाले दोस्तों ने सिर्फ बड़े पर फोकस किया छोड़ी छोड़ी चीजों को एकनोर कर दिया और जहां उसे ज्यादा पैसे मिलने चाहिए थे वहां उसे एक रूपया भी नहीं मिला और अंत में सिर्व इतना ही कहना चाहोगा कि छोड़ी छोड़े बदलाव ही बड़ी कामयाबी का इस्सा होते हैं इसी तरह के और भी वीडियोज को देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रैस करें। मैं विलूगा आप सब्सक्राइब करें। तब तक लिए जई हिन जई भारक।